नमस्कार दोस्तों, क्या आपको पता है हमारा जो यकृत है वो हमारी बॉडी में कहाँ पर है, यानी जो liver है वो किस जगह है और ये क्या काम करता है, और ये अगर नहीं होगा तो हमारे शरीर में क्या नहीं हो पाएगा या फिर इसके बिना हम ज़िंदा रह पाएंगे या नहीं रह पाएंगे। ऐसे ही कुछ बातें आज के इस वीडियो में जानेंगे। और आज का जो वीडियो है वो पूरी तरीके से हम यकृत के बारे में यानी liver के बारे में पढ़ेंगे और इसके द्वारा जो रस बनता है जिसको हम पित्त रस बोलते हैं, bile juice बोलते हैं, वो क्या है, क्या काम करेगा। और ऐसे ही यकृत के बहुत सारे कार्य हैं, इन liver के बहुत सारे कार्य हैं जिनके बारे में हम जानने वाले हैं। तो दोस्तों liver को आप जानते हैं कलेजा बोलते हैं, यानी कलेजा यानी जिगर। तो इस तरीके से आप कह सकते हैं ये जो जिगर है, ये जो कलेजा है, ये क्या है। तो देखिए देखने में कुछ ऐसा दिखता है ये, है ना, देखने में कुछ इस तरीके से दिखता है और काफ़ी इम्पोर्टेंट, बहुत ही हमारे शरीर के लिए बहुत ही ज़रूरी है ये। तो देखिए यकृत का क्या रोल है हमारे भोजन के पाचन में, ऐसी चीज़ों को हम पढ़ेंगे। तो स्टार्ट करने से पहले वीडियो को लाइक और शेयर कर दें और वीडियो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो देखिए liver जो है, यकृत जो है, वो हमारी बॉडी में कुछ इस जगह स्थित होता है, ठीक है ना, दाहिनी ओर डायफ्राम के नीचे। तो ये जो है ये liver है, यानी ये यकृत है, ये वाला पोर्शन। और यकृत के नीचे यहाँ पर आपको एक थैली जैसी संरचना दिख रही है liver के नीचे, इसको पित्ताशय बोलते हैं, अभी पढ़ेंगे इसके बारे में। यानी ये गॉल ब्लेडर है, पित्त की थैली है, और ये जो है ये अग्नाशय है यानी पेनक्रियाज है। और इसके देखो ये यहाँ पर स्टोमक को भी दिखाया हुआ है। तो हमारी बॉडी में इस जगह स्थित होता है। तो इस तरीके से हम देखेंगे हमारा जो यकृत है वो बॉडी में यहाँ पर है। और यकृत यानी liver को अगर देखते हैं तो वो हमारे शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है, यानी largest gland of human body, ठीक है ना, आकार वाइज सबसे बड़ी है। और साथ में इसका जो वजन है वो कितना है देखो दोस्तों, 1.2 किलोग्राम से 1.5 किलोग्राम। तो इस तरीके से आपको ये भी ध्यान रखना है वजन का डेटा भी, और सबसे बड़ी है। और इसकी स्थिति की अगर बात करें तो डायफ्राम के नीचे, यानी डायफ्राम यानी यहाँ पर होता है डायफ्राम, जो हमारे फेफड़ों और उदर गुहा को यानी वक्ष गुहा और उदर गुहा को अलग करता है, ठीक है ना, मांसपेशियों से बना हुआ एक पर्दा है, उसके नीचे दाईं ओर स्थित है, ठीक है दोस्तों। इस तरीके से देखिए यहाँ पर डायफ्राम है, ऊपर फेफड़े हैं, नीचे यहाँ पर यकृत है, बाकी आहार नाल का पूरे भाग हैं। तो इस तरीके से देखिए ये यकृत है पूरा का पूरा, इसके नीचे जो ये पीले हरे रंग की जो थैली दिख रही है ये क्या है, पित्ताशय यानी गॉल ब्लेडर है। तो दोस्तों इसको आपको अभी ध्यान रखना है, इसी के बारे में हम पढ़ेंगे इसका क्या काम है यहाँ पाचन तंत्र में। तो जो गॉल ब्लेडर है यानी जिसको हम पित्ताशय बोल रहे हैं या पित्त की थैली बोल रहे हैं, ये क्या है, तो बोले हरे रंग की जो थैलीनुमा संरचना दिख रही है इसी को हम गॉल ब्लेडर बोल रहे हैं। गॉल ब्लैडर किसे बोल रहे हैं, बोले यकृत के नीचे जो हरे रंग की थैलीनुमा जो संरचना है उसी को हम पित्त की थैली यानी पित्ताशय यानी गॉल ब्लैडर कह रहे हैं। और ये क्या करता है, तो बोले यहाँ देखेंगे यकृत से देखो जुड़ा हुआ है, ये पूरा का पूरा यकृत है और यकृत से ऐसे नलिकाएं वाहिनियाँ आ रही हैं, ठीक है ना, है ना, और वो यूनाइट होके फिर इसमें जा रही हैं। देखो तो ये पित्त की थैली के अंदर यकृत से कुछ रस आएगा, वो आके भर जाएगा।
यकृत से कौन सा रस आएगा? बोले यकृत से पित्त रस यानी bile juice है वो स्रावित होगा। तो यकृत में कौन सा रस बनता है? पित्त रस यानी bile juice बनता है। और ये क्या होता है? पित्ताशय में आ जाएगा, तो पित्ताशय में इस पित्तरस का क्या होगा? संग्रहण यानी स्टोरेज होगा, और साथ में क्या होगा? सांद्रण यानी उसको थोड़ा गाढ़ा भी बना दिया जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है कि पित्तरस बनता यकृत में है। पित्तरस किस में बनता है? यकृत में यानी liver में बनता है। और ये संग्रहित कहाँ रहता है? बोले गॉल ब्लेडर यानी पित्ताशय में, पित्त की थैली में, और वहीं पर सांद्रित होता है। और वहां से जब ये जरूरत होती है तो इस तरीके से स्रावित होके छोटी आंत के ग्रहणी भाग में आता है। तो हमने पढ़ा था छोटी आंत के अंदर पढ़ा था ग्रहणी भाग में क्या क्या चीज़ें आती हैं। बोले यकृत से तो आता है पित्तरस यानी bile juice from liver, and अग्नाशय जो दिख रहा है ये, इस अग्नाशय से क्या आता है? अग्नाशयी रस, ठीक है ना। और आमाशय से क्या आता है? बोले भोजन आता है। तो तीनों चीज़ों देखिए, आमाशय से तो भोजन, या अग्नाशय से अग्नाशयी रस, यकृत से पित्त रस। इस तरीके से liver से bile juice, अग्नाशय से पेनक्रियाटिक जूस, और यहाँ से भोजन आता है, फिर उसका पाचन होता है। तो अब देखिए आपका जो ये पित्त रस है ये क्या क्या चीज़ें लेके आता है, इसमें कौन कौन सी चीज़ें मिली हुई हैं, यानी पित्त रस का संगठन क्या है, composition of the bile juice. तो सबसे पहले देखेंगे कि ये कैसा होता है, इसकी प्रकृति दोस्तों एल्केलाइन होती है यानी क्षारीय होती है, और इसका पीएच सात पॉइंट सात होता है, यानी इतने पीएच का होता है यकृत का जो रस है ना, एल्केलाइन है, ठीक है दोस्तों। गैस्ट्रिक जूस कैसा था? एसिडिक था, और आंतरिक रस कैसा था? वो भी एल्केलाइन था, क्षारीय था। तो अब इस पित्तरस का संगठन देखें तो बोले इसमें पित्त लवण होते हैं। क्या होते हैं दोस्तों? पित्त लवण यानी bile salts, और उनके नाम है sodium bicarbonate, sodium glycocholate and sodium taurocholate. अब दोस्तों ये जो दोनों हैं ये कोलेस्ट्रॉल के डेरिवेटिव हैं। क्या है ये? कोलेस्ट्रॉल के डेरिवेटिव। कोलेस्ट्रॉल आप जानते हैं, कोलेस्ट्रॉल के व्युत्पन्न है ये। क्या है? कोलेस्ट्रॉल के व्युत्पन्न यानी डेरिवेटिव ऑफ कोलेस्ट्रॉल। मतलब ये किससे बने हुए हैं? बोले ये कोलेस्ट्रॉल से ही बने हैं। नाम में देख लो कोलेट, ये ना, ये कोलेट, तो कोलेस्ट्रॉल से बने हुए हैं, इसलिए आप कह सकते हैं पित्त लवण है वो कोलेस्ट्रॉल के व्युत्पन्न है। क्या है दोस्तों? कोलेस्ट्रॉल के व्युत्पन्न। ऐसे ही दोस्तों पित्त वर्णक है, यहाँ पर देखो पित्त वर्णक यानी bile pigment, तो वो भी दो हैं, bilirubin एंड biliverdin. Bilirubin है वो पीले रंग का होता है यानी येलो कलर का होता है। ये कैसा होता है? येलो कलर होता है। और जो biliverdin है वो कैसा होता है दोस्तों? वो ग्रीन कलर का होता है यानी ग्रीन कलर्ड होता है। इसके अलावा इसमें कोलेस्ट्रॉल का अमाउंट भी होता है। तो इस तरीके से पित्त रस के अंदर पित्त लवण और पित्त वर्णक दो मुख्य पदार्थ हैं। अब देखिए पित्त रस का कार्य क्या है, यानी इसमें जो चीज़ें देखी हमने उनका क्या काम है। तो हमने देखा कि इसमें हमें कोई एंजाइम नज़र नहीं आया। तो दोस्तों ये सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि पित्तरस में कोई पाचक एंजाइम नहीं होता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि क्या पित्तरस में पाचक एंजाइम होता है, तो बोले नहीं होता है, ठीक है ना। अगर ऑप्शन में भी आए एंजाइमों के नाम तो मैं बताना कोई पाचक एंजाइम नहीं होता है। इसमें तो हमने पित्त लवण यानी बाइल सॉल्ट देखे, जो बाइल सॉल्ट क्या करेंगे, बोले वसा का पायसीकरण करेंगे। तो पित्तरस के कार्यों में क्या हो गया, बोले वसा का पायसीकरण करके इसके पाचन में सहायता करना। तो दोस्तों पायसीकरण का मतलब है वसा की बड़ी बूंद को छोटी बूंदों में तोड़ देना। तो पायसीकरण में भी कौन मदद करा है, पित्त लवण, पित्त वर्णक नहीं। पित्त वर्णक तो दोस्तों उत्सर्जी पदार्थ है, कोई काम का नहीं है, ये तो बाहर निकलने वाला है, यानी यकृत से कहाँ आ जाता है ये, भोज आहार नाल में, और आहार नाल के माध्यम से बाहर निकल जाता है। तो ये तो उत्सर्जी पदार्थ है और इसका काम है भोजन पचाने में सहायता करना। और भोजन के भी कौन से अवयव को, वसा को। तो दोस्तों यहाँ पर पित्त वर्णक उत्सर्जी पदार्थ हैं और ये हीमोग्लोबिन के अपघटन से बनते हैं। यानी हमारे रक्त में आरबीसी होती है, आरबीसी में हीमोग्लोबिन होता है। जब आरबीसी का अपघटन होता है यानी बूढ़ी होने पर, यानी 120 दिन के बाद में उसकी ज़िंदगी खत्म हो जाती है आरबीसी की, तो उसमें जो हीमोग्लोबिन है वो किस में बदल जाता है, अपघटित होके उससे क्या बन जाते हैं, पित्त वर्णक दोस्तों। तो अब यहाँ यकृत के ये कार्य तो देखे, लेकिन देखो यकृत बहुत महत्वपूर्ण है, इसके बहुत सारे अन्य कार्य भी हैं। तो दोस्तों यकृत के अन्य कार्य यानी फंक्शन ऑफ liver की बात करें तो पहला कार्य ये है glycogenesis. glycogenesis का मतलब ये है कि ग्लूकोज हमारे रक्त के अंदर है, जो कि हमने भोजन खाया है उससे गया है, और यकृत उसको क्या करता है, ग्लाइकोजन में परिवर्तित कर देता है। किसके अंदर, ग्लाइकोजन, यानी ग्लूकोज से क्या बन गया, ग्लाइकोजन। ग्लूकोज से क्या बना दोस्तों, ग्लाइकोजन। और ये ग्लाइकोजन क्या है, ये हमारे यकृत के अंदर संग्रहित हो जाता है। तो ये क्रिया जो है इसको बोलेंगे glycogenesis. ऐसे ही दोस्तों glycogenolysis हो रहा है, यानी जस्ट इसका उल्टा, यानी जो glycogenolysis का मतलब ग्लाइकोजन का ब्रेकडाउन, यानी ग्लाइकोजन किसमें कन्वर्ट हो गया, ग्लूकोज में। तो ये दोनों क्रियाएं कहां पर हो रही हैं, बोले यकृत में हो रही हैं। ठीक ऐसे ही gluconeogenesis, ग्लूको यानी ग्लूकोज, नियो मतलब न्यू ग्लूकोज, यानी नया ग्लूकोज बन रहा है। तो नया ग्लूकोज किससे बन रहा है, बोले कार ग्लाइकोजन से तो नहीं, कुछ अन्य पदार्थ यानी अमीनो अम्ल मान लीजिए, कोई भी अमीनो अम्ल है जो कि प्रोटीन बनाता है। ऐसे ही दोस्तों वसीय अम्ल हैं, अगर इन दोनों से हमारा ग्लूकोज बन जाता है, है ना। देखो वसीय अम्ल वसा बनाते हैं, अमीनो अम्ल प्रोटीन बनाते हैं, लेकिन अगर इन्हीं दोनों से अगर मान लीजिए ग्लूकोज का अणु बन जाए हमारे यकृत में, उस क्रिया को हम बोलेंगे gluconeogenesis, यानी नए ग्लूकोज का निर्माण। ऐसे ही दोस्तों विटामिन का संश्लेषण व संचय भी होता है। तो दोस्तों यहाँ पर विटामिन ए की बात करेंगे। विटामिन ए का निर्माण कहाँ पर होता है? यकृत में होता है। बाहर से हम जो खाते हैं वो एक तरीके से प्रो विटामिन ए है, यानी कच्चा माल है और वो यकृत में जाके विटामिन ए में बदलता है और वहीं पर इसका संग्रहण भी होता है। तो संचय की अगर बात करें तो विटामिन ए व डी दोनों का ही संचय कहाँ पर होता है? बोले यकृत में होता है, लेकिन निर्माण कौन से का? बोले विटामिन ए का निर्माण ये करता है। दोस्तों ऐसे ही अदर फंक्शन की बात करें तो यूरिया का निर्माण भी ये करता है। यूरिया सिंथेसिस, यानी हमारे शरीर के अंदर कोशिकाओं के अंदर जो अमोनिया बनती है, क्या बनती है? अमोनिया, जो काफ़ी घातक है, उस अमोनिया को रक्त में से लाके क्या बना देता है? ये यूरिया में बदल देता है। तो यूरिया थोड़ा सा कम घातक है, ये भी घातक है, लेकिन अमोनिया से यूरिया बन रहा है तो इसलिए कम घातक हो गया, तो थोड़ी देर तक हमारे शरीर में रह सकता है और बाद में ये मूत्र के रूप में उत्सर्जित कर दिया जाता है। मूत्र के रूप में क्या कर दिया जाता है? बाहर निकाल दिया जाता है, उत्सर्जित कर दिया जाता है, उत्सर्जित हो जाता है। तो इस तरीके से देखो ये भी काम कर रहा है, काफ़ी महत्वपूर्ण काम है। ऐसे ही रक्त प्रतिस्कंदक यानी ब्लड एंटीकोगुलेंट का निर्माण, यानी बहता हुआ रक्त कभी जमता नहीं है। क्यों नहीं जमता है? कि ये रक्त प्रतिस्कंदक बनाता है और उसका नाम है हिपेरिन। क्या नाम है दोस्तों? हिपेरिन। हिपेरिन नाम का एक रक्त प्रतिस्कंदक यानी ब्लड एंटीकोगुलेंट कौन बनाता है? यकृत बनाता है, जिससे हमारा रक्त है शरीर में संचरित होता रहता है, जमता नहीं है। ऐसे ही रक्त स्कंदक भी बनाता है, यानी जब रक्त बाहर निकलता है शरीर से, कोई घाव हो जाता है, जब बहने लगता है बाहर तो उसका थक्का बन जाता है थोड़ी देर में, तो रक्त स्कंदक कारकों का निर्माण भी करता है। यानी रक्त स्कंदक कारक मतलब जो रक्त का थक्का जमाते हैं, जैसे प्रोथ्रोम्बिन। तो प्रोथ्रोम्बिन का निर्माण कहाँ पर होगा? यकृत में। ऐसे ही फाइब्रिनोजन, तो रक्त जब पढ़ेंगे तो इनका जिक्र दोबारा करेंगे, तो फाइब्रिनोजन का निर्माण भी ये कर रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर आपने देखा प्रोथ्रोम्बिन और फाइब्रिनोजन का निर्माण भी हो रहा है। ठीक ऐसे ही रक्त का निर्माण भी करता है, यानी रक्त का निर्माण का मतलब जो भ्रूणावस्था है उसके अंदर क्या है, आरबीसी जो लाल रक्त कणिका है वो सर्वप्रथम कहाँ बनती है, तो बोले यकृत में ही बनती है, ठीक है ना। ये तो काम है ही। साथ में जो रक्त के जो प्रोटीन है, रक्त प्रोटीन यानी ब्लड प्रोटीन, उनका निर्माण भी करता है, यानी जो एल्बुमिन वगैरह जो है ना, जो हमारे रक्त में सबसे ज़्यादा पाए जाने वाला प्रोटीन है, इसका निर्माण भी ये करता है, ठीक है ना दोस्तों। ऐसे ही रक्त का शुद्धिकरण करता है, यानी purification, purification of the blood. Purification का मतलब है इसमें अगर कोई गंदगी आ गई है, कोई अशुद्धि आ गई है, जैसे कोई जीवाणु आ गया, सूक्ष्म जीवाणु आ गया, तो दोस्तों यहाँ पर कुफर कोशिकाएं यानी कुफर सेल्स होती हैं यकृत के अंदर। कौन सी कोशिकाएं होती हैं? कुफर कोशिकाएं। ये कुफर कोशिकाएं क्या करती हैं?
जीवाणुओं को नष्ट कर देती हैं। अगर कोई जीवाणु आ गया उसको नष्ट कर देंगी। ये कैसी होती हैं? भक्षक कोशिकाएं हैं। कुफर कोशिकाएं कैसी हैं? भक्षक कोशिकाएं हैं। ये भक्षक कोशिका है मतलब फेगोसाइट है। क्या है दोस्तों? फेगोसाइट। तो दोस्तों फेगोसाइट है इसलिए हम ये जीवाणुओं को खा जाएगी, यानी रक्त का शुद्धिकरण कर देगी। तो दोस्तों इस प्रकार से हमने देखा कि यकृत के बहुत सारे अन्य कार्य भी हैं, भोजन को पचाने में तो मदद कर रहा है लेकिन सारे कार्य। तो दोस्तों इस क्लास के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं, यानी यहाँ पर जितने भी टाइप के हमने ये पढ़ा है हर स्लाइड पे बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों आपको ये चैप्टर बहुत अच्छे से स्ट्रॉन्ग कर लेना है क्योंकि यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन आने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा हैं। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। जाने से पहले अभी तक जिसने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो साइंस ऑन वाईफाई चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दें। Thank you दोस्तों।